हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया की शुरुआत करते हैं। अभी रिसेंटली साढ़े तीन होने जा रहा है। मार्केट की क्लोजिंग तिरपन हज़ार नवासी, एडजस्टमेंट प्राइस तिरपन हज़ार सौ के पास आएगा। तिरपन हज़ार सौ आज की क्लोजिंग है, ठीक है। तो आज के सेशन में हम लोग क्या प्लान करेंगे बताइए? कल के सेशन के लिए हमारे क्या-क्या ट्रेड प्लान होंगे, किस तरीके से हम लोग अपना पोजीशन साइजिंग करेंगे और किस बिहाफ पर अपनी ट्रेड्स आप प्लान करेंगे। सारे लेवल्स हम लोगों को पता होने चाहिए पहले से। प्री प्लान ट्रेड्स जिस तरीके से हम अपनी सीरीज़ में पहले से करते आ रहे हैं उसी तरीके से आगे बढ़ेंगे। सबसे पहला काम हमारा क्या होगा बताइए? प्रीवियस सेशन के बेसिस पर नेक्स्ट सेशन को प्लान करना। लास्ट वन टू थ्री तीन ट्रेडिंग सेशन के डेटा को एनालाइज करना और उससे इस निर्णय पर पहुंचना कि कल हमारे क्या ट्रेड प्लान रहने वाले हैं। जैसे पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन के डेटा को कल हम लोगों ने एनालाइज किया था और उससे ये समझ आया था कि एक दो सेशन पहले की बात है कि प्राइस अपने डे हाई के पास हाई को ब्रेक करके पूरे दिन कंसोलिडेशन किया था। तो नेक्स्ट सेशन का जो मोमेंटम था वो गैप अप के बाद प्राइस ने पहला कैंडल जब बनाया और उसके लो ब्रेक किए तो मॉर्निंग के फर्स्ट हाफ में सबसे बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली। कल का प्राइस एक्शन बिल्कुल उसी का रिपीट था। क्या था कि प्राइस ने इसी तरीके से, जैसा कि एक जुलाई के प्राइस एक्शन को हम लोगों ने देखा था, एक जुलाई को बैंक निफ्टी ने अपने डे हाई ब्रेक किए मॉर्निंग के जो दस बजे के आसपास लगे थे, फिर उसके बाद through out the day consolidation किया और प्राइस की क्लोजिंग हमको नेगेटिव मिली थी। तो गैप अप के बाद एक बड़ा पैनिक सिनेरियो बना और इंट्राडे में सबसे बड़ा सेलर साइड का एक मोमेंटम बना। सेम कल का प्राइस एक्शन था कि प्राइस ने गैप अप करके एक रिट्रेसमेंट करके मॉर्निंग के हाई ब्रेक किए और हाई ब्रेक करने के बाद पूरे दिन डे हाई के पास कंसोलिडेशन किया। तो आज के लिए कल हम लोग ये ट्रेड पहले से प्लान करके गए थे कि अगर कोई गैप अप हुआ और गैप अप के बाद प्राइस आज के डे हाई के अंदर आ गया तो जब भी डे लो, डे लो से मतलब है कि प्रीवियस डे क्लोज, ठीक है, previous day close, previous day closing कहां पर थी बताइए? इस लेवल। जब भी ये लेवल ब्रेकडाउन होगा तो हमको इंट्राडे में एक मोमेंटम जरूर मिलेगा जो हम लोगों को मिला। अच्छा, आज के सेशन का प्राइस एक्शन कैसा है? Repetition of two trading session previous price action. यहां पर देखिए हम लोगों ने क्या किया था बताइए। प्राइस ने जब फर्स्ट हाफ में अपनी गिरावट की ना, उसके बाद हम लोग कंसोलिडेशन पीरियड में चले गए और वो डे लो के पास हो रहा था। पहला एक मोमेंटम, एक रिट्रेसमेंट, फिर दूसरा मोमेंटम और उसके बाद through out the day consolidation at a bottom. Bottom के पास पूरे दिन प्राइस ने एक रेंज बनाकर कंसोलिडेशन किया था। आज के दिन मॉर्निंग का एक मोमेंटम, रिट्रेसमेंट, पुल बैक और उसके बाद दूसरा मोमेंटम और उसके बाद एक पुल बैक की तरह कंसोलिडेशन, ठीक है। अब यहाँ पर एक जो गौर करने वाली बात है वो ये है, इस कंसोलिडेशन से ये कंसोलिडेशन थोड़ा सा बेटर कंसोलिडेशन है। बेटर कंसोलिडेशन को समझिए, जब आप खरीदारी करें और एक रेंज में करे तो वो सबसे बेहतर खरीदारी का प्रयास कहा जाता है बायर्स के द्वारा। देखिए प्राइस में एक काल्मनेस का बिहेवियर, भाव प्राइस में एक ठहराव का जो साइन होता है वो बायर्स साइन कहते हैं हम लोग, है ना। और पैनिक का साइन किसका है? सेलर्स का है। अगर प्राइस में बड़ी बड़ी कैंडल के फॉर्मेशन होने लगे तो गिरावट तेज हो जाती है सर, ये तो हम लोगों ने लगातार देखा ही है। तो पिछले सेशन में आप देख रहे थे कि प्राइस जब भी खरीदारी की कोशिश कर रहा था तो पुल बैक बहुत तेजी से आ रहा था, सेलर टॉप के पास से स्विंग हाई के पास से शॉर्ट जरूर कर रहा था, ठीक है। उसमें एक बार स्विंग लो ब्रेक हुए, फिर दोबारा प्राइस अंदर आया, और कैंडल के साइज से सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ता है। यहाँ पर देखिए जितने कैंडल के फॉर्मेशन है इनमें कई सारे बॉडी साइज फॉर्मेशन भी हैं। अच्छा, एक बाइंग या सेलिंग प्रेशर को फील करना है ना तो उस पूरे जोन में कभी भी बॉडी साइज कैंडल्स के फॉर्मेशन बड़े नहीं होने चाहिए, इस बात को ध्यान रखिए। अब आज के प्राइस एक्शन में आप देख रहे हैं एक हायर साइड रिट्रेसमेंट, और इस रिट्रेसमेंट में बॉडी साइज कैंडल्स के फॉर्मेशन बहुत छोटे हैं। यही कारण है जो एक बजे के आसपास इंट्राडे में हाई लगे थे वो ब्रेक होने के बाद जब प्राइस ऊपर गया, जो कि एक इंट्राडे का नेगेटिव स्ट्रक्चर था, एक वीक प्राइस था फर्स्ट हाफ में, वो आज स्ट्रांग होकर क्लोज कर रहा है। बहुत वीक क्लोजिंग नहीं है। अगर आप क्लोजिंग के टाइम का भी प्राइस एक्शन देखें तो हम लोगों ने लास्ट कैंडल लगभग लगभग न्यूट्रल क्लोज की, ठीक है। अब आप लोग इस सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, मेरा मानना है कि जितनी बातें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आपने पहले से प्राइस के कई सारे कॉन्सेप्ट इस चैनल पर सीख रखे हैं, वो समझ कर मैं आपसे बातें कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं पूरा इन डेप्थ नहीं जा रहा हूँ, जो चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं करनी। जैसे कि हम लोग प्रीवियस डे क्लोजिंग को महत्व देते हैं, अब इस पर बहुत ज़्यादा बात नहीं करनी है। अब ये हम लोग लगातार ट्रेड करते हुए आगे बढ़ रहे हैं ना, इस कारण से, ठीक है। और जो नए नए कॉन्सेप्ट हम लोग इस सीरीज़ में सीखते जाएंगे वो इसी हमारे ट्रेड प्लान्स का पार्ट होगा। जैसे आज के सेशन में अगर मैं आपसे बात करूं तो अभी तक एक हैमर कैंडल के लो ब्रेक होने को डाउनवर्ड्स मोमेंटम का हम साइन मान रहे थे, ठीक है। आज के सेशन के लिए भी कल हम लोग यही प्लान करके गए थे क्या कि कल के सेशन में कभी भी हैमर कैंडल्स के लो अच्छे से ब्रेकडाउन नहीं हुए तो प्राइस ने पूरे सेशन कोई भी डाउनवर्ड्स मोमेंटम नहीं दिया। लेकिन इसके पिछले सेशन में जब डाउनवर्ड्स मोमेंटम हुआ था, फ्राइडे का दिन का डाउनवर्ड्स मोमेंटम अगर आपको याद हो, जब गिरावट हुई थी, प्राइस में कमजोरी थी, तो हैमर कैंडल्स के लो ब्रेक हो रहे थे, तब इंट्राडे में एक सडन पैनिक क्रिएट होता था। आज के दिन भी वही चीज़ प्राइस ने फॉलो की है। हैमर कैंडल्स ब्रेक हो रहे थे, हैमर कैंडल्स ब्रेक हो रहे थे तो प्राइस गिर रहा था। यहाँ पे हैमर कैंडल्स के लो ब्रेक होना बंद हो गए सर, तो प्राइस में डाउनफॉल रुक गया सर। बात क्लियर हुआ? अब यहीं पर एक पॉइंट है, अब इस रिट्रेसमेंट में एक चीज कॉमन लग रही है क्या? Not formation. अगर आप आज के इंट्राडे के प्राइस एक्शन को देखेंगे तो मैक्सिमम ट्रेडेबल फॉर्मेशन जो है वो है नॉट फॉर्मेशन. अब इन छोटी छोटी सी डिटेल पर जो ट्रेडर्स ध्यान देते हैं, जिन्होंने पिछले सेशन डेडिकेटेड जो सेशंस मैं अपलोड करता हूँ ये दो बजे की सीरीज में, उसको रेगुलर बेसिस पे फॉलो करते हैं, तो उनको पता होगा नॉट फॉर्मेशन क्या है। जिन लोगों को नहीं पता है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, उसको ज्वाइन करके आप नॉट फॉर्मेशन को सीख भी सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर मैं उसका लिंक पोस्ट करा दूंगा। अभी इस सेशन को पहले आपको पूरा देखना है, उसके बाद जाकर वहाँ पर देखिएगा। अभी मैं बता दूंगा कि नॉट फॉर्मेशन किस तरीके से काम कर रहा है। देखिए, अब हमारे कल के ट्रेड प्लान क्या होंगे बताइए। कल का प्राइस एक्शन, प्राइस ने अपने डे हाई ब्रेक कर कर एक कंसोलिडेशन किया था और क्लोजिंग जो की थी, क्लोजिंग एक वीक प्राइस थी। तो आज का price action repetition price action था जो हम लोगों ने 2 जुलाई को देखा था, उसी तरीके का प्राइस लगभग लगभग आज रिपीट किया गया, ठीक है। लेकिन आज की क्लोजिंग लगभग लगभग वैसी है जैसी की क्लोजिंग आपको 2 जुलाई को देखने को मिली थी। लगभग लगभग उसी तरीके की क्लोजिंग है कि प्राइस अपने बॉटम के पास कंसोलिडेशन करके क्लोज कर रहा है। तो अगले दिन का मतलब कि कल के दिन का मोमेंटम क्या था, प्राइस ने गैप अप करके सस्टेन किया था, डे हाई ब्रेक किए थे, इवन एक वीक प्राइस एक्शन में। इसका मतलब है कि जब भी प्राइस अपने बॉटम के पास कंसोलिडेशन कर रहा है तो वो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन माना जा रहा है, इसीलिए इतनी बड़ी खरीदारी आ रही है सर, ठीक है। और जब भी प्राइस अपने टॉप के पास कंसोलिडेशन कर रहा है तो प्रॉफिट बुकिंग आई जा रही है। ये हम लोगों ने पिछले चार से पाँच सेशन के डेटा में देखा हुआ है। आज भी इसी चीज़ को प्राइस ने फॉलो किया। तो कल के लिए हमारा पहला ट्रेड प्लान ये है कि आज की क्लोजिंग के बिहाफ पर, आज की क्लोजिंग न्यूट्रल है। अगर आप गौर करें तो कल बाजार गिर कर बंद हुआ था, आज गिर कर बंद नहीं हुआ है, सस्टेन कर कर बंद हुआ है। प्राइस को रोक कर बायर्स ने बंद कराया है और सेकेंड हाफ पूरा पॉजिटिव रहा है। सेकेंड हाफ कल का प्राइस न्यूट्रल रहा है। सेकेंड हाफ या फर्स्ट हाफ की आप बात करें तो फर्स्ट हाफ में तो प्राइस ने गैप अप किया, डे हाई ब्रेक कर दिया तो पॉजिटिव। लेकिन मैंने आपको क्या सिखाया है बताइए, ओपन और क्लोजिंग में हमारे लिए जिस कॉन्सेप्ट पे बिलीव किया जाएगा, जिस प्राइस पर बिलीव किया जाएगा, वो होगा सेकेंड हाफ का प्राइस, ना कि फर्स्ट हाफ का प्राइस। फर्स्ट हाफ के प्राइस मैक्सिमम टाइम ट्रैप करते हैं। जैसे आज का फर्स्ट हाफ का प्राइस, अच्छा फर्स्ट हाफ से मेरा क्या मतलब है दोहरा दूं बताइए तो, एक इंट्राडे सेशन में छः घंटे ट्रेडिंग सेशन का मिलता है हमको, जो टाइम मिलता है उसमें पहले तीन से साढ़े तीन घंटे का जो प्राइस एक्शन अगर होगा उसको किसी तरीके से काउंटर किया गया सेकंड हाफ में, तो हमारा बिलीव सेकंड हाफ के प्राइस एक्शन पर होगा, पहले तीन सवा तीन चार घंटे के प्राइस एक्शन पे नहीं होगा। जैसे अगर पहले दो तीन घंटे प्राइस पूरे समय बैंक निफ्टी या निफ्टी कोई भी index आप ट्रेड करते हैं या फिर आप equity trade करते हैं वो गिरता रहे और बारह एक बजे दो बजे के आसपास रिकवरी आए और डे हाई के पास क्लोज करे, इसका मतलब है नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए प्राइस वीक नहीं है, स्ट्रांग है। डे हाई के नीचे के इस तरीके के हेजिंग पोजीशन आप बना सकते हैं जिनमें अच्छे खासे नेक्स्ट डे प्रॉफिट आएंगे, ठीक है। ये एक सेटअप भी है जिसको मैंने इसी सेशन में डिस्कस किया हुआ है, पहले इसी सीरीज का हिस्सा है, ठीक है। अब इसी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, आज इंट्राडे में अगर आप देखिए तो हम लोग जहां पर ओपन हुए, हम लोगों ने जो अपने लो लगा दिए वो दस पैंतालीस ग्यारह बजे के आसपास लगा दिए सर, और 11 बजे के आसपास जो लो लगा दिए उसके बाद हम लोगों ने एक भी लास्ट स्विंग लो ब्रेक नहीं किया। गौर कीजिए, सिंगल लास्ट स्विंग लो, यहां पर एक कोशिश हुई तो प्राइस ने अपना जो लास्ट स्विंग लो रेंज का होता है वो ब्रेक नहीं किया, उसके पहले वहां पर बाइंग उठाई, स्विंग हाई ब्रेक किए और फिर एक मोमेंटम दिया। तो ये एक बायर्स साइन है। आज की क्लोजिंग का जो प्राइस है वो एक बायर्स साइन है, सेलर साइन नहीं है सर, ठीक है। कल का क्लोजिंग एक सेलर साइन था, आज का क्लोजिंग एक बायर साइन है। तो कल के लिए हमारा जो माइंडसेट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, हायर साइड थोड़ा सा पॉजिटिव माइंडसेट रखेंगे कि 70% चांसेस आपके क्या रहेंगे कि हायर साइड मोमेंटम आप देख सकते हैं। अच्छा, ये जो 20%, जैसे कि मार्केट में तीन तरीके का मोमेंटम होता है, ध्यान दीजिएगा। अब ट्रेंड का चांसेस है 33%, 33 परसेंट कंसोलिडेशन का चांसेस है। अगर प्राइस एक्शन बिल्कुल न्यूट्रल है, क्लोजिंग प्राइस की न्यूट्रल हो, ओपनिंग न्यूट्रल हो, throughout the day price previous day high previous day low के बीच में कंसोलिडेशन किया हो, उसके बाद की बात कर रहा हूँ। 33 परसेंट प्राइस का मोमेंटम डाउन ट्रेंड है। प्रोबेबिलिटी की बात कर रहा हूँ कि 33 प्रतिशत संभावना बाजार के ऊपर जाने की है, 33 प्रतिशत कंसोलिडेशन की है और 33 प्रतिशत संभावना बाजार में हमेशा ही गिरावट की रहती है। तो प्रोबेबिलिटी की बात हो गई। अगर इस प्रोबेबिलिटी में मैं आपसे बोलूं कि 70 परसेंट चांसेस प्राइस के हायर डायरेक्शन मोमेंटम के हैं, इसका मतलब है मैं किसी एक चीज को नकार रहा हूंगा, या तो कंसोलिडेशन को या डाउनवर्ड्स मोमेंटम को। नहीं, ऐसी बात नहीं है। यहीं पर समझिए, प्राइस कल के सेशन में 33 परसेंट हो सकता है कंसोलिडेशन करे और हो सकता है कि 33 परसेंट डाउन ट्रेंड में चला जाए, लेकिन इन दोनों परसेंटेज की संभावना, प्रोबेबिलिटी बहुत कम रह जाएगी अगर प्राइस की क्लोजिंग तैंतीस तिरपन हजार दो सौ पचास के ऊपर होने लगी। यहां पर जब भी हम लोग कोई प्राइस में अपना इस पॉइंट को बहुत गौर कीजिएगा, जब भी प्राइस में आप अपना कोई व्यू रखें ना, तो उसके टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग आपके ट्रेड प्लान होते हैं। जैसे कल के सेशन में अगर आपने गौर किया हो तो मैंने आपसे कहा, कह रखा था कि प्राइस जब तक तिरपन दो सौ पचास के ऊपर आवरली कैंडल की क्लोजिंग नहीं करता, ठीक है, एक घंटे की कैंडल की क्लोजिंग नहीं करता, उसके हाई जब तक ब्रेक नहीं हो जाते तब तक आप लॉन्ग की पोजीशन को एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। लेकिन अब जब हमारा हायर साइड व्यू पॉजिटिव हो रहा है तो हम क्या करेंगे, एकमात्र 15 मिनट की कैंडल ही तैंतीस तिरपन दो सौ पचास के ऊपर क्लोज हो जाए और 2 मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर, अगर उसके हाई निकलने लगे तो समझ लीजिएगा हायर डायरेक्शन मोमेंटम की शुरुआत हो गई। बात क्लियर हो गई। यहीं पर एक कॉन्सेप्ट साथ में और ट्रेड हो रहा है। ये तिरपन दो सौ पचास का लेवल आपके लिए इतना महत्वपूर्ण क्यों हो रहा है, ये समझ लीजिए। सबसे पहले ये एक ट्रेड द ट्रैप जोन बन रहा है sir. Trade the trap zone का मतलब क्या है, देखिए कल के दिन प्राइस अपने डे हाई के पास कंसोलिडेशन कर रहा था, तो मैक्सिमम ट्रेडर्स का माइंडसेट लगभग लगभग सवा दस से लेकर और क्लोजिंग के टाइम तक रहा कि कभी भी बाजार अपने डे हाई ब्रेक कर दे, तिरपन दो सौ के हाई ब्रेक कर दे, तो वो अपनी एंट्री कर लें लॉन्ग के लिए। तो देखिए एज अ ट्रेडर आपका पेशेंस इस बाजार में आपका बहुत टेस्ट करता है सर। किस तरीके से, प्राइस ने कल आपको 4 से 5 घंटे कोई एंट्री दिया नहीं और आपका जिन लोगों का मानना था कि बाजार का मोमेंटम डे हाई के बाद हायर साइड ही होगा, वो लोग 4 से 5 घंटे अपनी पोजीशन को बना नहीं पाए और मार्केट में लगातार बैठे रहे। तो धीरे-धीरे उनका जो पेशेंस था वो टेस्ट हो रहा था। आज के दिन प्राइस ने क्या किया बताइए, एक बड़े गैप अप के साथ। अब आप सोच तो रहे थे कि प्राइस तिरपन दो सौ के ऊपर चलकर एंट्री देगा, नहीं दिया। प्राइस ने गैप अप किया और तिरपन चार सौ के आसपास ओपन हुआ। तो जो लोग इंतजार कर रहे थे 5 घंटे से बैठे कि तिरपन दो सौ की खरीदारी मिलेगी, वो तो सर मिली नहीं, और उसके बाद तिरपन चार सौ तक प्राइस पहुंच गया। तो आपके अंदर एक ग्रीड का फैक्टर आता है, आपसे एक फोमो का फैक्टर आता है कि कुछ आपसे छूट गया है, और उस छूटने की घड़ी में आप क्या करते हैं, प्राइस के सेंटीमेंट में ट्रेड एग्जीक्यूशन करते हैं जब प्राइस ने गैप अप किया तब। तो मॉर्निंग में जिन लोगों ने यहाँ पर लॉन्ग की पोजीशन ले ली इस ब्रेकआउट को देखकर और क्लोजिंग का वेट नहीं किया, ना 10 मिनट ना 15 मिनट की क्लोजिंग का, वो इनपेशेंट ट्रेडर था, उसके अंदर धैर्य की कमी थी सर। तो उन सारे ट्रेडर्स के एसएल एरिया क्या रहे? ये रहे तिरपन हज़ार के पास। अगर प्राइस आकर सारे सारे ट्रेडर्स जो लोग लॉन्ग करके बैठे स्विंग के साथ, उन लोगों ने अपनी पोजीशंस को यहाँ पर निकाल दिया है, ठीक है। जिन जिन लोगों ने लॉन्ग की पोजीशंस को गैप अप के बाद एग्जीक्यूट किया, उन उन सारे ट्रेडर्स के एसएल हिट हो गए। और जो ट्रेडर्स प्राइस में स्टॉप लॉस का महत्व नहीं समझते, वो क्या कर रहे हैं सर? वो इंतजार कर रहे हैं कि किसी तरीके से बाजार एक बार उनको कॉस्ट का एग्जिट दे दे। कॉस्ट का एग्जिट का मतलब क्या है? प्राइस दोबारा तिरपन दो सौ पचास के ऊपर पहुंच जाए तो जो लोग अपनी पोजीशंस को बनाकर बैठे हैं वो अपनी पोजीशन से एग्जिट हो जाएंगे सर। तो देखिए, जो लोग यहां पर लॉन्ग करके पहले से अपनी पोजीशंस को बैठे हैं, उनमें से मैक्सिमम ट्रेडर तो अपने एसएल के साथ अपनी पोजीशंस को एग्जिट कर चुका है, और जो अभी रह गया है वो वेट कर रहा है कि किसी तरीके से कॉस्ट पर प्राइस पहुंचे तो वहां पर वो अपनी पोजीशंस को एग्जिट कर देंगे। तो अब एक बात बताइए, जब प्राइस तिरपन दो सौ पचास के ऊपर पहुंचेगा तो कितना ट्रेडर होगा जो फ्रेश क्वांटिटी एग्जीक्यूट कर रहा होगा? एक ट्रेडर जो अभी तिरपन दो सौ पचास, तिरपन तीन सौ की खरीदारी कर कर स्टॉप लॉस लेकर आया, वो दोबारा अपनी पोजीशंस में एंट्री नहीं करेगा। आप ही से मैं बोलूं कि कोई इक्विटी का शेयर सौ रुपए पर खरीदिए और उसका पचानवे रुपया स्टॉप लॉस रखिए, आप रख लेंगे सर, और पचानवे का एसएल जाने के बाद जब दोबारा प्राइस सौ रुपया पहुंचेगा, मैं कहूँ दोबारा खरीदिए, तो आप कहेंगे अभी तो सर एसएल देकर आया हूँ, आप बोल रहे हैं दोबारा खरीद लीजिए। संभव है क्या? आप अपनी पोजीशन ही एग्जीक्यूट नहीं कीजिएगा जिस जगह पर आपने अभी अभी घाटा किया है। तो लेस क्वांटिटी एंट्रीज, जहां पर रिटेलर सबसे कम इंटरेस्टेड होगा वहां पर मोमेंटम की संभावना सबसे अधिक बढ़ जाती है। इसको वेटेज मूविंग एवरेज के कॉन्सेप्ट में भी हम लोग समझते हैं, डब्ल्यू एम ए जब हम लोग सीखते हैं तो मैं आपको यही समझाता हूं कि डब्ल्यू एम ए में जब भी आर एस I price की स्ट्रेंथ उसके वेटेज मूविंग एवरेज को क्रॉस करती है तो वहां पर मोमेंटम की पॉसिबिलिटी बहुत शार्प हो जाती है कि प्राइस बहुत तेजी से चल कर जाएगा। क्यों? रिटेलर्स वहां पर कम है और इंस्टीट्यूशंस यही चाहता है कि जितने कम रिटेलर्स होंगे वहां पर मोमेंटम वो शार्प करेंगे। तो तिरपन दो सौ पचास के ऊपर कल अगर प्राइस का कोई एक भी पंद्रह मिनट का कैंडल क्लोज करता है तो ये ट्रेड द ट्रैप सेटअप से आपके लिए एक बाइंग का सिनेरियो होगा जब उस पंद्रह मिनट की कैंडल के हाई ब्रेक होंगे। लेकिन एक बात को ध्यान रखिएगा, प्राइस इंट्राडे में मोमेंटम करते हुए जाना चाहिए। अगर गैप अप करके तिरपन दो सौ पचास के ऊपर खुले तो नहीं, अगर गैप अप करता है ना तो कम से कम आधे से एक घंटे की कैंडल की क्लोजिंग होने दीजिएगा। जब उस एक घंटे की कैंडल के हाई एक डेढ़ घंटे बाद ब्रेक हो तब आप लॉन्ग करेंगे, उसके पहले नहीं। अगर प्राइस गैप डाउन के बाद तिरपन दो सौ पचास को ब्रेक करने जाए तो जरूर लॉन्ग कीजिएगा। अगर कॉस्ट की ओपनिंग के साथ तिरपन दो सौ पचास को ब्रेक करने जाए तो जरूर लॉन्ग कीजिएगा, लेकिन गैप अप के बाद नहीं। गैप अप में जितना भी बायर्स एग्रेसिव हो रहा होता है ना, वो अपनी पोजीशंस नहीं बनाता, इंस्टीट्यूशंस खुद वहां पर इंटरेस्टेड नहीं रहते, ठीक है। तो ट्रेड द ट्रैप का कॉन्सेप्ट लगभग लगभग आपको समझ आ गया होगा कि जहां पर जितना कम रिटेलर अपनी एंट्री करेगा वहां पर उतने बड़े मोमेंटम की संभावना होती है। इस वजह से कल के लिए तिरपन दो सौ पचास का एक प्राइस महत्वपूर्ण है। दूसरा, इसको कई ट्रेडर्स पुल बैक भी कह सकते हैं। देखिए, जब भी प्राइस में डाउनफॉल हो रहा होता है ना, तो डाउनफॉल में ये जो एरिया होता है इसको हम लोग पुल बैक कहते हैं। पुल बैक का मतलब है आपने रुक कर तो खरीदारी की नहीं, आप चलते हुए ऊपर से सेलिंग उठाने चले गए हैं क्या।
यहाँ पर कैंडल्स के फॉर्मेशन छोटे हैं। हम लोग पिछले चार सेशन से लगातार जब भी गिरावट करते हैं तो हर बार बॉटम या टॉप पर कंसोलिडेशन करते हैं। ये एक तारीख से अभी तक के प्राइस एक्शन का सिनेरियो है सर। तो इसको कहीं भी प्राइस में जब एक कंसोलिडेशन हो रहा होता है तो उसको हम बायर साइन की तरह पहले ही समझते हैं। ऐसा नहीं है कि कल के दिन गिरावट नहीं हो सकती, लेकिन जब चार सेशन से आप चार घंटे इंट्राडे में सिर्फ एक कंसोलिडेशन फेज में गुजार रहे हो, इसका मतलब है बायर्स कहीं ना कहीं एक्यूमुलेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो एक्यूमुलेशन की वजह से हमारे लिए तिरपन दो सौ पचास का प्राइस महत्वपूर्ण है। वैसे इंट्राडे में जिस तरीके का ये पुल बैक है, इसके बाद अगर प्राइस अपने एक बड़ी पैनिक कैंडल में गैप अप के बाद या किसी तरीके से डे लो ब्रेक कर दे, मतलब बावन आठ सौ ब्रेक होने पर आपके लिए डाउनफॉल की शुरुआत होगी। तिरपन दो सौ पचास ब्रेक होने से पहले पहले अगर बावन आठ सौ ब्रेक होगा तो आप डाउनवर्ड्स मोमेंटम के लिए कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, उसके पहले नहीं करेंगे सर, ठीक है। तो अब समझ लीजिए, कल के लिए लॉन्ग करने के लिए आपके लिए कौन सा प्राइस जरूरी है? तिरपन दो सौ पचास के ऊपर की क्लोजिंग। बावन आठ सौ अगर गैप डाउन से ब्रेक हो रहा है तो आप शॉर्ट नहीं करेंगे। कॉस्ट की ओपनिंग के बाद बाजार गिर के बावन आठ सौ को ब्रेक करे तो आज के जो आखिरी खरीदार थे आपने उनको काट दिया प्रीवियस डे के लास्ट बायर को। प्रीवियस डे के लास्ट बायर के प्राइस को अगर आप काटेंगे, जिन्होंने प्राइस को चार से पांच घंटे सस्टेन कराया है, इसका मतलब है आपको एक मोमेंटम मिलेगा। जैसे कल प्राइस एक कंसोलिडेशन करके बंद हुआ, लेकिन जब आज के लोग मतलब कि आज के लिए कल के लो प्रीवियस डे लो हो गए, तो प्रीवियस डे लो जब ब्रेक हुए तो आपने वहां पर एक पैनिक देखा ना, उसके बाद प्राइस ने खुद को संभाल लिया है, वो अलग बात है, लेकिन बायर्स के लिए एक मोमेंटम मिला कि नहीं मिला। इसी तरीके से अगर बावन आठ सौ ब्रेक होगा तो हमको इंट्राडे में एक मोमेंटम जरूर मिलेगा बायर्स के लिए, उसकी बात कर रहा हूं, ठीक है। और तिरपन दो सौ पचास ब्रेक होगा तो वो भी बायर्स के लिए एक अच्छा मोमेंटम बनेगा। और कई लोग कहते हैं कि आपने दो लेवल्स तो बता दिए सर कि तिरपन दो सौ पचास ब्रेक होगा तो हायर साइड और बावन आठ सौ ब्रेक होगा तो लोअर साइड, बात ठीक है, आपकी समझ आ गई। लेकिन अगर प्राइस इस रेंज को ही इंट्राडे पूरे दिन ट्रेड करता रहे, जैसे आज का प्राइस प्रीवियस डे high और प्रीवियस डे लो के बीच में बना रहा, तो क्या ट्रेड किया जाए? तो मैं आपको एक ही बात बोलता हूं, जब भी प्राइस अपने एक previous day high previous day low की रेंज को ट्रेड कर रहा हो, उस समय आपके लिए ज़रूरी है सपोर्ट रेजिस्टेंस को ट्रेड करना, ना कि ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन को वहां पर देखना। जब भी प्राइस अपने सपोर्ट एरिया के पास पहुंचेगा वहां से अप ट्रेंड की शुरुआत होगी। जब प्राइस एक रेंज में ट्रेड कर रहा है, इंट्राडे में बायर्स को कभी भी 100 से 150 पॉइंट से ज़्यादा टारगेट नहीं रखना चाहिए। 150-200 पॉइंट से अबव टारगेट तभी रखे जाते हैं जब कोई ब्रेकआउट हो रहा हो या ब्रेकडाउन हो रहा हो। जब भी प्राइस अपने previous day high PDH and PDL previous day low के अंदर ट्रेड करता है तो आप सपोर्ट को सपोर्ट मानते हैं, ना तो ना ब्रेकडाउन नहीं देखेंगे आप वहां पर। रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस मानते हैं, ब्रेकआउट नहीं देखेंगे आप वहां पर। इन दो काम को जो ट्रेडर बेहतर तरीके से कर लेगा वो इंट्राडे में एक रेंज में भी अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटीज को फाइंड आउट कर लेगा, ठीक है। चलिए आज के लिए पर्याप्त है सर। कोई भी डाउट रह गया हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आप हमसे जुड़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपके पास टेलीग्राम और व्हाट्सएप कम्युनिटी का लिंक है। Not formation को हम लोग डिस्कस नहीं कर पाए, अगर आप उस सेशन को देखना चाहें तो टेलीग्राम में मैं वो, वो लिंक भी पोस्ट करा दूंगा। डायरेक्टली आप चैनल को ओपन करके भी उस सेशन को विजिट कर सकते हैं। अगर आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो not formation का दोबारा से एक मैं फ्रेश सेशन आपके लिए लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।